संग प्रदेश में विकास को मिला एक नया परीचे जन जन को सुविधा संपन जीवन हुआ अरपण भारत के लोप्रिय प्रधान मंत्री माननिय श्री नरेंद्र मोदी जी के दूर दर्शी नेत्रित्व में पिछले नव वर्शों में देश में विवित शेत्रों का विकास वेगवन्थ हुआ है मुझे देखकर भी खुशी होती है कि पिछले पांच वर्शों में दमन, दीव और दादरा नगर हवेली का विकास नई उचाई पर पहुँचा है हमारे देश के यशस्वी प्रधान मंत्री माननिय श्री नरेंद्र मोदी जी की प्रेणा एवं संग प्रशासक माननिय श्री प्रफुल पतेल जी की प्रतिबद्ता के परिणाम स्वरू आज यहां अनेक विकास कारेओं का लो कारपण होने जा रहा है संग प्रदेश में आज लगबक 1550 करोड की 46 विकास परियोजनाओं को संग प्रदेश वासियों को अरपण किया जा रहा है दाद्रा एवं नगर हवेली में जिन परियोजनाओं का लोकारपण हो रहा है उनमें शामिल है सिल्वासा आमली वाटर सप्लाई प्लांट पांच सरकारी हाई स्कूल कला केंद्र बिल्डिंग मौदल स्कूल से बस स्टन तक स्काई वॉक वे डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम कॉलेज में अउडिटोरियम अंडिग्राउंड पार्किंग और एग्जिबिशन एरिया दाद्रा में इंग्लिश मीरियम स्कूल साहिली स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स दाद्रा इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट प्लांट नई ब्रिज और तीन फ्लाई ओवर एवं रोल्स दमण में भी OIDC इंडस्रियल एस्टेट नानी दमण में पटालिया कॉजवे पर हाई लेवल ब्रिज नानी दमण में स्टेडियम और स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स मोटी दमण फोर्ट का विकास, नवीनी करण और सुन्दरी करण फोर्ट एरिया में रास्तों को वाइट करने का प्रूजेक्ट विविद सरकारी स्कूल और महावित्याले, वाटर सप्लाइ प्लांट, वेजिटेबल एवं फिश मार्केट और शॉपिंग कॉंपलेक्स जैसे कई उलेखनीय परियोजनाओं का लोकारपन किया जा रहा है ये परियोजनाओं न सिर्फ संग प्रदेश को पर्यटन के विश्व मानचित्र पर लेकर आएंगी, बल्कि यहां के किसानों, जन जातियों एवं युवाओं को बराबरी का अवसर्त्रदान करेंगी, एवं उनके लिए उन्नती और विकास की असीन संभावनाओं के द्वार खुलेंगी, सर्वांगेन विकास का सुनहेरा अध्याए, संग प्रशासन प्रति बद्धता का परियाए